कासमी साहब, ब्रेक पर जाने से पहले आपने तमाम पैनलिस्ट की बात सुनी। एक तरफ लगातार हम पेरिस की तस्वीरें दिखा रहे हैं और एक तरफ भारत का जब कंपैरिजन होता है तो क्या ये कहना सही नहीं है कि बहुत अच्छी स्थिति है भारत में, जितनी भी कम्युनिटी हैं, जितने भी समुदाय हैं, जितने भी धर्म हैं, जितने भी मजहब हैं, वो अच्छे से रहते हैं यहाँ। ऐसा नहीं है कि सड़कों पर उतरकर उपद्रव करना पड़ जाए।
देखिए प्राची, मैंने बहुत गौर से और टाइम की कुर्बानी देकर सबको सुना है, तो इसलिए थोड़ा सा मैं भी अपना पक्ष रख दूं।
बिल्कुल बिल्कुल
ठीक है। मैं फ्रांस में जो कुछ हो रहा है वो बहुत ही काबिल मजम्मत है, बहुत ही दुखद है। लेकिन ये भी दुखद है कि मेरे जो पैनलिस्ट भाई आए हैं उनको टॉपिक याद नहीं रहता बात करते हुए, पहले से बताया गया होता है कि ये टॉपिक है। उत्तर प्रदेश में जिन लोगों ने मुरादाबाद, मलियाना, हाशिमपुरा जैसे दंगा कराए हों, मेरठ जैसे दंगा कराए हों, और जो अभी एक पार्टी के प्रवक्ता बोल रहे थे, उन्होंने 2012-13 में इतना बड़ा दंगा कराया था मुजफ्फरनगर में समाजवादी ने, जिसमें दो लाख से ज़्यादा लोग बेघर हुए थे और कई हज़ार लोग मरे थे, और आज भी पचासों बच्चे बच्चियां हमारी मुसलमानों की वहाँ गायब हैं, जिसकी कंप्लेंट आज भी शामली मुजफ्फरनगर के थानों में धूल छान रही थी समाजवादी सरकार में। मैं आपको एक बात ये बताऊं कि इन लोगों के नज़दीक जो है ना, दंगा तो वो दंगा है जिसमें पूरा शहर का शहर बर्बाद हो जाए। मुरादाबाद की तारीख लोग कितनी जल्दी भूल गए हैं। अब आज के वक्त में कानपुर में वहाँ के काजी ने दंगा कराने की कोशिश की थी, उन्होंने भड़काऊ भाषण दिया था। उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने 24 घंटे तो क्या 2-4 घंटे में उसको सबको कहा दंगाइयों को के अंदर जाओ नहीं तो तुम्हारा इलाज पक्का है। सिर्फ कंपैरिजन इस बात का हो रहा है कि उत्तर, अब मैं आपको कल ही की घटना बता देता हूं। दिल्ली में कल दो जगह पर ऐसा हुआ है कि मंदिरों के सामने मांस के टुकड़े मिले हैं, लेकिन दिल्ली पुलिस की मुस्तैदी देखिएगा कि दिल्ली में एक पत्ता भी नहीं हिला है। अब इन लोगों को मजा ही इस बात में आता है कि किसी तरह ये देश को बदनाम करके, देश की बुराई करके, इनको दरअसल जो मसला है वो मोदी जी से, योगी से, किसी से नहीं है। इनको मसला ये है कि या तो सरकारें इनकी हो या फिर देश, देश की हालत अच्छी नहीं है, देश की स्थिति अच्छी नहीं है। और योगी जी के लॉ एंड ऑर्डर की बातें इनको कहाँ हजम होंगी? सारी माफियागिरी खत्म, खनन के लोग गायब हैं, चंदा फालतू का मांगने वाली पार्टियां सब गायब हो गई हैं, आपकी ज़मीन कब्जाने वाले लोग गायब हो गए हैं, पचास पचास तीस तीस बीस बीस साल की कब्जाई ज़मीन गरीबों को वापस मिल गई है।
सरकार को सरकार की ज़मीनें मिल रही हैं, वक्फ को वक्फ की ज़मीनें मिल रही हैं, और वो राज जो एक बिल्कुल गुंडागर्दी पर स्तर हो गया था कि एक फोन किया कि मैं फला बोल रहा हूँ, फला माफिया बोल रहा हूँ और आपकी सिट्टी मिट्टी गायब, वो राज तो उत्तर प्रदेश में आ ही नहीं सकता अब, ना उत्तर प्रदेश की जनता उसको एक्सेप्ट करेगी।
हम्म। ठीक है।
तो अभी इन सब चीज़ों को ये हजम नहीं कर पा रहे हैं। और मैं समझता हूँ कि हमारे लिए देश प्रथम होना चाहिए, भारतीयता, भारत हमारे लिए प्रथम होना चाहिए।
एक स्पेसिफिक सा सवाल है कासमी जी, उसका जवाब दे दीजिए, फिर आदिल जी आपके पास आ रही हूँ। कासमी साहब, क्या आपको भी ये लगता है कि धर्म देखकर बुलडोजर चलता है, इसलिए पोस्टर लगा दिए गए क्योंकि वो मुसलमान थे, इसलिए एनकाउंटर हो रहे हैं क्योंकि वो मुसलमान थे, क्या आपको भी ऐसा ही लगता है?
क्या जी प्राची, मैं मुसलमान हूँ, ना मेरे खिलाफ कोई मुकदमा हुआ है, ना मेरे घर पर बुलडोज़र चला है। अलबत्ता मुझे अपने ही लोगों ने, आपके जो पैनलिस्ट भी कई हैं जो मुझे धमका चुके हैं ऑन रिकॉर्ड ऑफ रिकॉर्ड, अपने ही लोगों से मुझे परेशानी हुई है मुसलमान होने के नाते। मुझे सरकार से ना कल परेशानी थी। आम मुसलमान खुशी की, कारोबार की, तिजारत की अच्छी जिंदगी जी रहा है।
ठीक।
ना आम यानी मुसलमान धर्म के नाम पर बुलडोजर चला है, ना धर्म के नाम पर एनकाउंटर हुआ है।
ठीक। आदिल साहब, पहले सवाल सुनिएगा प्लीज आदिल जी, उसके बाद फिर अपनी बात शुरू करिएगा, क्योंकि आप लंबी बात करने लग जाते हैं, सवाल कहीं गौण हो जाता है।
अपराधी अपराधी थे और क्रिमिनल क्रिमिनल थे।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।